नमस्कार साथियों, आप साथ साथ जब मैं बोल रहा हूं तो स्क्रीन जरूर देखिएगा। हम बचपन से सुनते आते हैं कि जब भी कोई चोर बड़ा खजाना, बैंक, ट्रेजरी लूटने जाता है तो वो सुरंग बना के उसके अंदर घुसता है। जब किसी बैंक में सामने के दरवाजे से आना मुश्किल हो तो एक सुरंग बनाता है चोर और बैंक के अंदर लॉकर्स जहां होते हैं वहां घुस जाता है। और अक्सर हमने ये भी सुना है कि वो चोर बैंक के चौकीदार से जरूर मिला होता है। चौकीदार उसको गूढ़ रहस्य बताता है। The guard of the bank normally helps the thief to get into the bank through a tunnel route. What has happened now in Maharashtra is also something similar. जो महाराष्ट्र की महायुति सरकार ने किया है वो लगभग ऐसा ही एक काम है, कांड है, डाका है, चोरी है और एक बहुत बड़ा घोटाला है। दस हजार करोड़ की ये डकैती सरकार ने खुद करवाई है। मैं दोहराना चाहता हूं, I would like to repeat, this massive scam of ten thousand crore rupees has been done, has been sponsored by the government of Maharashtra. आप लोग सोचेंगे ये कैसी बातें कर रहा हूं। और ये दस हजार करोड़ महाराष्ट्र के हमारे मराठी भाइयों के, हमारे मारवाड़ी भाइयों के, हमारे गुजराती भाइयों के, हमारे तमाम लोग जो महाराष्ट्र के टैक्स पेयर हैं, मेहनत करते हैं, पसीना बहाते हैं, उनकी कमाई से दस हजार करोड़ लूटा गया, सरकार द्वारा लूटा गया। आप बढ़ाइए इसको भी साथ साथ। आपको मालूम है कि ये जो प्रीपेड चंदा और पोस्टपेड धंधा हम आपको दिखाए हैं, पहले भी कई बार हमने इलेक्टोरल बॉन्ड्स के विषय में बताया है आपको कि कैसे चंदा दो धंधा लो की एक स्कीम चल रही थी और उसको सुप्रीम कोर्ट ने आकर रोक दिया। और जब से सुप्रीम कोर्ट ने इस चंदा दो धंधा लो स्कीम को रोका, तब से अब नई नई स्कीम्स लगाई जा रही हैं कि अब पैसा कैसे बटोरें, अब धन कैसे एकत्रित करें, अब कैसे लूटें।
मापदंड होते हैं, हम भी सरकार में पंद्रह साल में रहा हूं, टेंडर्स जब निकलते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के टेंडर्स निकलते हैं, उसके मापदंड होते हैं और वो मापदंड कई गाइडलाइंस को दिमाग में रखते हुए, उसमें सी वी सी है, उसमें तमाम अलग अलग गाइडलाइंस हैं जिनको दिमाग में रखते हुए बनाए गए हैं। उन तमाम मापदंडों को किस तरह से बदला गया, एक मापदंड का मैं आपको उदाहरण दूं कि ये जो प्रोजेक्ट्स हैं, किसी भी एक कंपनी को दो से ज्यादा पैकेज या प्रोजेक्ट्स नहीं मिल सकते। ये एक मापदंड है, स्पष्ट मापदंड है, एम एस आर डी सी का मापदंड है, Maharashtra state road development corporation का। लेकिन एक कंपनी को चार, दूसरी कंपनी को चार, ये आठ प्रोजेक्ट्स जो मैं आपके सामने लाया हूं, आठ पैकेजेस जो मैं आपके सामने लाया हूं, ये आठ पैकेजेस दो कंपनियों में बांट दिए गए। मापदंड था चार कंपनीज को आप दे सकते हो, क्योंकि एक कंपनी सिर्फ दो पैकेज ले सकती है, लेकिन यहां एक कंपनी ने चार पैकेज ले लिए। ये आपको मैंने पहला मापदंड कैसे हटाया गया वो दिखाया। एक और मापदंड था कि कंपनी को सुरंग बनाने का अनुभव होना चाहिए। आप हैरान होंगे, इन प्रोजेक्ट्स में सुरंग बनाने का काम सिर्फ दस प्रतिशत है, लेकिन प्रोजेक्ट का नाम सुरंग के नाम से कर दिया ताकि इन कंपनीज को आप क्वालिफाई कर सको, इनको आप काम दिलवा सको। आप सोचिए, और इसमें मैं हम सबको जिम्मेदार मानता हूं, सी ए जी से लेकर मीडिया से लेकर हम सब देश के नागरिक जिम्मेदार हैं कि किस बेशर्मी से एक सरकार लूट सकती है इंफ्रास्ट्रक्चर टेंडर के नाम पे। वो बेशर्मी आज तक पचहत्तर साल में आपने नहीं देखी होगी। The brazenness with which a government can loot its people has not been seen in the last seventy-five, seventy-six years. And I hold all of us responsible for that, whether it's the C A G of India, whether it's the media of India, whether every single citizen, we need to be aware, we need to be alert, we need to see what's happening around us. ये बिना रोक टोक के, कोई शर्म लिहाज नहीं, कोई हया नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कोई भय नहीं, कुछ डर नहीं, ये कब आता है? जब आपको भरोसा होता है कि कोई देख नहीं रहा, और अगर कोई देख रहा है तो भी मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। ये मानसिकता इस सरकार की, भाजपा सरकार की ऐसी आ गई है कि पहले जो काम महाराष्ट्र में हम सुनते थे बचपन में, आप लोग भी सुनते थे कि डी कंपनी, डी कंपनी लूटती है साहब, फिरौती ले लेती है, किडनैप कर लेती है, धमकाती है। माफ कीजिएगा, अब एक नई कंपनी है, उसका नाम है B company, B for B J P. अब ये काम बी कंपनी कर रही है।
Electoral bonds में भी तेरह प्रतिशत इलेक्टोरल बॉन्ड्स का चंदा महाराष्ट्र से वसूला गया था। बी कंपनी, याद रखिएगा ये नाम अब बार बार दोहराया जाएगा। एक जमाने में डी कंपनी थी, आज मोदी युग में, amitshah के युग में बी कंपनी आ गई है और लूट रही है महाराष्ट्र। आप ये जो सामने आपको दिखाया जा रहा है, इसमें आपको एक और चौंकाने वाली बात मिलेगी कि जो प्रति किलोमीटर की लागत कंस्ट्रक्शन करने की बाकी राज्यों में या N H A I ने जो प्रोजेक्ट्स आवंटित किए थे उसमें प्रति किलोमीटर की लागत कितनी थी वो आपके सामने है। थोड़ा इसको दिख रहा है आपको क्लियरली। और इन प्रोजेक्ट्स, जिन प्रोजेक्ट्स को मैं आपके सामने लाया हूं महाराष्ट्र के, इसमें वो लागत दुगुनी कर दी गई। ये सबसे चौंकाने दे, चौंका देने वाली बात। The cost of construction per kilometre has been doubled of what it was in earlier projects given by government, given by N H A I in other states. What is so special about this, these projects? Why have the, why has the cost gone up by hundred times? How can it be doubled? ये सवाल बहुत बहुत गंभीर सवाल है, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको कहा, दस हजार करोड़ महाराष्ट्र के टैक्स पेयर की जेब से निकाल के सरकार ने कंपनियों को दे दिए और दूसरे हाथ से कंपनियों से फिर ले लिए। नहीं तो कंपनियां क्यों लेंगी इतना पैसा और आप दोगे क्यों? आपके कोई सगे थोड़े ही हैं वो। लेकिन ये दस हजार करोड़ भाजपा ने कैसे लूटा, ये मैं आपके सामने लाया हूं। अब आपके सवाल, अब वो आप भी ढूंढेंगे, सारा काम हम इससे कराएंगे, फिर आप क्या पॉलिटिक्स करेंगे अगर हम जर्नलिज्म करेंगे तो? पत्रकारिता आपको करनी साहब, हम आपके सामने कुछ तथ्य ले आए, अब आगे खोजने का काम आपका है। सारे केसेस मैं झेलूं, फिर आप क्या करोगे?
Sir, what demands uh, you want to make to the government regarding?
Well, this demand is not from any government because that's an outgoing government. वो तो एग्जिट लाउंज में बैठे हैं। This is a wake up call to the media, to the C A G, to the courts of India, to the voters of Maharashtra. Here is the brazen manner in which you are getting looted by your own government. ये जो सरकार में आए थे तब भी घपला करके आए थे महाराष्ट्र में, तो आपको मालूम ही है, और सरकार में आने के बाद भी घपला कर रहे हैं, वो आपके सामने रख दिया।
सर, ये जो ये जो बोर्ड लेटर में आपने लिखा है, ये जो थीम है आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का, प्रीपेड चंदा पोस्टपेड धंधा, तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने जो बिजनेस मिला किसी कंपनी को उसका जिक्र किया कि उसके लिए नियमों में बदलाव किए गए, लागत बढ़ा दी गई, जो आपके आरोप है। तो और आप की बातों से लगता है कि पहले चंदे के तौर पर उसकी पेमेंट की गई, बाद में उन्हें काम दिया गया। तो जिन जिस कंपनी पर आपका आरोप है, आप पार्टी का नाम ले रहे हैं, राजनीतिक दल का भी कंपनी कह रहे हैं, तो इसमें जो दूसरा पहलू कंपनी का है उसका नाम क्यों नहीं लिया?
वो आपके लिए छोड़ दिया ना मैंने, कुछ काम आपके लिए छोड़ दिया मैंने कि अब आप बताइए कौन कंपनी है, उसने कितना पैसा कब दिया, इलेक्टोरल बॉन्ड्स में भी दिया उन कंपनीज ने, आपको मिल जाएगा, आधे घंटे का काम है आपके लिए।
नहीं, क्या ये इसकी वजह यह है कि उस कंपनी ने congress को भी चंदा दिया हुआ इलेक्टोरल बॉन्ड्स के डिटेल में है क्या, इस वजह से आप कंपनी का नाम नहीं ले रहे?
वो देखिए, लेकिन congress congress सरकार में तो है नहीं।
स्टेट गवर्नमेंट्स में तो है सर।
नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं आप वो भी देख लीजिएगा ना, congress के पास ई डी है ना congress के पास सी बी आई है, फिर कोई भयवश तो congress को चंदा देगा नहीं। यहां भयवश भी काम चलता है, साम दाम दंड भेद चारों का प्रयोग करने की स्थिति में कौन है? B company. हाँ जी,
सर, नीरज हूँ न्यूज़ एटीन इंडिया से। आपने कहा कंपनी का नाम आप नहीं ले रहे, प्रोजेक्ट कहाँ कहाँ है उसके बारे में थोड़ी।
है ना, सारा आपको प्रेस रिलीज में आ रहा है ना। पुणे का प्रोजेक्ट है, Pune ring road, Pune ring road E three, E one, W one, W two, W three, सारे तो आपके सामने है।
केवल पुणे के हैं?
हाँ, ये उन्हीं में आया है। ये जो खास तौर पे ये कांड जो हुआ है, ये जो डकैती हुई है, ये वहीं हुई है। बीस हजार नौ सौ नब्बे करोड़ के ये प्रोजेक्ट्स, आठ प्रोजेक्ट्स जो मैंने आपको अपनी प्रेस रिलीज में, और प्रेस रिलीज तीन भाषाओं में है, बीस हजार नौ सौ नब्बे करोड़ होना कितना चाहिए था?
बीस हजार नब्बे करोड़।
दस हजार सत्तासी करोड़, नौ सौ दिन, नाइन हंड्रेड डेज।
पवन सर,
अभी कहां, इसके अलावा क्या सवाल है? यही सवाल है।
नहीं पवन सर, आप सवाल ये कि आप कह रहे हैं ये आउटगोइंग सरकार है, तो क्या आप कॉन्फिडेंट हैं कि महाराष्ट्र में आप लोग सरकार बना रहे हैं, और जब आपकी सरकार बन जाएगी तो किस तरीके से जांच की जाएगी और क्या जांच का दायरा रहेगा?
बिल्कुल जांच की जाएगी। इस तरह के जितने भी प्रोजेक्ट्स इस आउटगोइंग सरकार ने इस तरह से दिए हैं जहां टैक्स पेयर का पैसे को लूटा जा रहा हो, सरेआम लूटा जा रहा हो, उसकी ना केवल जांच होगी, वो दोषी कोई भी हो, वो दिल्ली में बैठे हो या मंत्रालय मुंबई में बैठे हो, कोई भी दोषी हो, ज्यादा करके वो दिल्ली में ही बैठे हैं, उनको बख्शा नहीं जाएगा।
Sir, आपने कहा कि महाराष्ट्र में उनकी आउटगोइंग सरकार है और आप लोग आ रहे हैं, आपकी रहे हैं। संजय राउत ने अभी बयान दिया है, उन्होंने कहा है कि सीट बंटवारा जो महाविकास अघाड़ी के बीच में होना चाहिए, वहां महाराष्ट्र के नेता ये फैसला नहीं कर पा रहे हैं और अब समय निकल गया है, लेकिन congress की ओर से कहीं ना कहीं क्लियरिटी सामने नहीं आ रही है, बार बार दिल्ली का हवाला दिया जा रहा है। कब तक ये सीट बंटवारे का फैसला हो जाएगा?
आपने कई चुनाव देखे हैं, मैं भी आपको कई चुनावों से देख रहा हूं। आपने कई सीट बंटवारे देखे हैं, आपने हर बार सीट बंटवारे में हर पार्टी की तरफ से इस तरह के माइंड गेम्स खेलते हुए देखा होगा। ये सब हमारे बीच में चलता है, लेकिन सब कुछ दुरुस्त है, सीट शेयरिंग बिल्कुल सही ट्रैक पर चल रही है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। अगर भाजपा को ये उम्मीद है कि इसी उम्मीद से अब हम वापस से आ सकते हैं तो वो गलत है।
पवन जी, अभी आपने जिस रोड प्रोजेक्ट का जिक्र किया, जिन दो कंपनियों का नाम लिया, अभी उसमें से दो कंपनियां ऐसी हैं, P N C Infratech, G R infra project, इनको भी महाराष्ट्र रोड प्रोजेक्ट का कॉन्ट्रैक्ट मिला था और कल इनके शेयर बाजार में काफ़ी इनके, इनके शेयर में काफ़ी तेजी आई। क्या ये दोनों वही कंपनियां हैं?
अब ये आपको पता लगाना है, कुछ होमवर्क आपको भी दे दूंगा मैं, मेरे पार्टी मुझे बहुत होमवर्क देती है, थोड़ा होमवर्क आप भी कर लीजिए। हाँ जी, अब आज और कोई सवाल नहीं होगा, पहले ही मैं बता देता हूं। मेरी महत्वपूर्ण इतनी मेहनत होती है तो उसके बाद अच्छा नहीं लगता कि उस पर फिर कोई और सवाल आ जाए। इसी इसी से संबंधित आप
सर आप सिर्फ आप बीजेपी को कह रहे हैं, बाकी क्या जो दो दल वहां पे महाराष्ट्र में है इनके सहयोगी उन
अलग भी नहीं, महा मैं महायुति बोला, लेकिन बीजेपी सबसे अग्रणी है वहां, क्योंकि बीजेपी की का शासन केंद्र में भी है, एजेंसीज उनके पास हैं, ये सरकार भी एजेंसीज की सरकार है।
फ्रंट पे?
ईडी का फुल फॉर्म महाराष्ट्र में जब सरकार बनी तो एकनाथ और देवेंद्र हो गया था। <laughs> तो E D government is Eknath and Devendra government. तो हेराफेरी से सरकार बनी और सरकार बनने के बाद हेराफेरी शुरू कर दी। धन्यवाद।
सर, एक चंडीगढ़ में कल जो मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री, एनडीए के उप मुख्यमंत्री और एनडीए के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री की जो बैठक हुई है, उसमें प्रधानमंत्री के एड्रेस में कुछ ऐसे बिंदु हैं जिसमें congress पर अटैक किया गया, अगर आप उस पर रिएक्शन दे दें
आप सुनते हो अभी भी प्रधानमंत्री? हम तो नहीं सुनते। क्यों सुनते हो?
तो।
इतना टाइम है आपके पास, हमारे पास टाइम नहीं।
सर, उन्होंने congress पे हमला किया है संविधान आदि को लेकर के।
और कुछ आता है उन्हें?